भारत तक अब नए अंदाज में मजबूत करने के लिए अमेरिका अपने पूराने जिगरी दोस्तों को भी तवज्जो नहीं दे रहा है और उसके मुकाबले भारत को ज़्यादा तवज्जो दिया जा रहा है ये बदलती हुई रणनीती का हिस्सा जरूर हो सकता है लेकिन भारत के लिए हाथ से देखा जाए तो फिर ग्लोबल पावर बनने के दिशा में भारत के लिए इस तरह की जो कदम है वो काफी फाइदेमन साबित हो सकते हैं तो अमेरिका ने क्या किया है ऐसा जिसकी चर्चाएं हो रही हैं दुनिया में इसकी जानकारी इस वीडियो में आपको देने जा रहे हैं अमेरिकी राश्पती जो बाइडन ने एक खास वर्चियल कॉन्फरेंस के लिए दरसल 110 देशों की लिष्ट में भारत को शामिल किया है अब आप कहेंगे कि भाई 110 देश तो काफी होते हैं उसमें भारत का नामा गया तो क्या हो गया तो अब इसको जरा आगे जब आप खबर को जानिएगा तब आप हैरान रहिएगा जो बाईडन ने इन सभी देशों को लोकतंत्र के विषय पर एक वर्चुल सम्मेलन के लिए इन्वाइट किया है इस सम्मेलन के लिए कई पश्चिमी देशों के अलावा इरात, भारत, पाकिस्तान जैसे देशों को नियोता भेजा गया है हाला कि इस लिष्ट में चीन का नाम नहीं है, लेकिन ताइवान का नाम है माना जा रहा है कि ताइवान को नियोता भेजे जाने के कदन से चीन नाराज होगा ही होगा इसके अलाबा इस लिश्ट में बांगलादेश, रूस, तुर्की और श्रिलंका का नाम तक शामिल नहीं है अमेरिका की स्टेट डिपार्टमेंट की वेबसाइट ने में इस लिश्ट को पोस्ट किया गया ये सम्मिलन 9 और 10 दिशंबर को शेड्डूल किया गया है इस ओनलाइन कॉन्फरेंस में कुछ चौकाने वाले फैसले भी लिए गया है मसलन अमेरिका ने अपने परामपरिक दोस्तों वो जैसे मिसर, सौधी, अरब, जॉर्डन, कतर और युए को इस सम्मिलन के लिए आमंतरन ही नहीं बेजा मिड्ल इस्ट के देशों की बात की जाए तो इस लिस्ट में केवल और केवल इजराईल और इराग का नाम ही शामिल है इसके अलावा बाइडन ने ब्राजील को नियोता भेजा है यूरोप में पोलेंड को अमेरिका का नियोता भीजा गया है हालाकि पिछले कुछ समय से इस देश में Human Rights Records को लेकर लगातार चिंता जाहिर की जा रही थी वहीं अगर अफरीका की बात करें तो Democratic Republic of Congo, South Africa, Nigeria और Niger जैसे देशों को नियोता भेजा गया है अगस्त में शिखर सम्मेलन की जब घोशना हुई थी तब White House ने ये जानकारी दी थी कि सम्मेलन जो होने वाला है उसमें तीन विशे काफी प्रमुख है और इसमें जो है वो अधिनायक वाद के खलाफ अवाज उठाना, भरस्टा चार से लणना और मानव अधिकारों के सम्मान को बढ़ावा देने जैसे वेश्यों पर चर्चा की जाने की बात कही गई है देशों की सूची बड़ी है लेकिन उसमें भारत का भी नाम है और इसके लिए अमेरिका ने अपने कई जिगरी खास दोस्तों को भी दरकिनार किया है हलाकि चीन का भी नाम नहीं है अब ऐसे में चीन से हलाकि अमेरिका के बहुत अच्छे रिष्टे नहीं है रूस से भी बहुत अच्छे रिष्टे नहीं है लेकिन उनका नाम नहीं है ऐसे जब भी बड़े बैठक अमेरिका की तरफ से किये जाते रहे हैं तो वो मौको पर इन देशों को अमंतरन भेजता रहा है लेकिन इन देशों को अमंतरन ना भेज कर ठीक चीन से चीन को तरजी ना देकर भारत को ने उता दिया गया ताइवान को ने उता दिया गया इससे साफ हमें पता चल रहा है कि अमेरिका आगे आने वाले वक्त में जो ह वो भारत जरूर नजर आ रहा है इस पामले में अब जब अपडेट्स आएंगे चीन का रियाक्शन आएगा रूस क्या कहता है ये सब कुछ भी भारत तक आपको बताता दिखाता रहेगा देखते रहिए भारत तक झाल ओब बताओेट्स आएपोन एपको अफ़ोन आएट्स आएपको बताता दिखाता है